पेरे दोस्तों सलाम अलेकुम आज की वीडियो इस हेडलाइट लैम्प के बारे में है यह ट्यूब है हेडलाइट लैम्प की यह मैं आपको दिखाता हूँ अभी थोड़ी देर में इसको एच फॉर कहते हैं अगर आप देखें तो इसके आपर लिखा हुआ है ये यहां पे उपार नज़रा रहा है और यहां पर आपको चीज़े नज़रा रही है है ठीक है जी लाइट अन्यू एच कुछ इस तरह से लिखा हुआ है और उसके बाद फिर ट्रेडमार्क है पता नहीं क्या है यह सल्सला अजीविछ झीज इने बनाई विया है, जो भी है, जिस मुल्क का बना पता हुआ है, कोई पता है, किसी और पता है इसका कोई पता नहीं लग रहा रहा हूँ, इसके अंदर हम खोल के देखते हैं, तो यहां भी आपको कुछ अजीब से तमाशी देखने को मिलेंगे, वह पता, तो उनके knowledge के लिए मैं आपको बता दूँ कि ये आपके headlight में लगा होता है, जो गाड़ी का headlight है, जैसे कि यह यहां पर headlight है, इसके अंदर यहां कहीं के भी, तो यह एक low level का bulb है, मैं आपको दिखाऊ हूँ, इसके अपर लिखा हुआ है, 12 volt, euro plus, अच्छा, ब्रैकेट में लिखता है, not for use in Europe, अच्छा, euro plus है, लेकिन यूरप के अंदर use करने के लिए नहीं बनाया गया, तो कुछ अजीब ही कहानी है, बाराल, जो भी ही है, अच्छा, अब इसका है standard के मताबक, standard क्या है, अच्छा, यहां पर इसमें wattage भी लेखे होते हैं, अक्सर, old के साथ-साथ water mention कि होते हैं, दो तरह के watt होते हैं, क्योंकि इसके अंदर दो filament है, वो को मैं तफसील से बात करता हूँ, किस तरीके से दो filament क्या करते हैं, आप low beam होती है, जो कि नीचे की तरफ रोश्णी करती है, ठीक है जी, तो वो low beam और up beam यहां से होता है, इस बलब के जरीए, बलब के जरीए कैसे होता है, अब देखें तो इसके अंदर दो filament हैं, एक filament यह है, एक filament यह और एक आपको इसमें इसमें इस टील की टोपी सी नजर आ र चलती है, अच्छा, अब जो main वाला है, यह धर्मयान वाला filament यह चारो तरफ रोश्णी करता है, चारो तरफ रोश्णी होती है, तो यह पीछे जो इसका reflector है, उसको सीधे आगे भेज़ दा है, तो वो beam ऊपर की तरफ चलती है, और यह beam नीचे की तरफ चलती है, अच्छा टर्मिनल इसके तीन है, तीन किस तरफ तरह के से के दो जो हैं, वो एक high beam का है, एक low beam का है, और एक ground है, ठीक है जी, common, अच्छा, मैं आपको बताऊँ किस तरह के से, यह इसका, इसका मैं आपको holder दिखा देता हूँ, यह इसका holder है, ठीक है जी, यह इसका holder है, इसकी तीन त एक regarded है कि बलब को इन करें , इन करें चटाइए इन कर लीं अच्छा आप अब यह जो टीन इस तीन टेरें हैं , impact है , जो बलेक इत्लीकार हों है , जो भाटो हैपी शी की जो बनाया हूँ दीजै फॉत को आपके हैं , रोशनी भी दिखाता हूं मीटर पर मेशरमेंट भी करते हैं सब करते हैं अच्छा उससे पहले थोड़ा सा थियोरी की तरफ जाते हैं किस तरीके से यह बना हुआ है अंदर क्या है इसके थोड़ा सा बलब से तुम आने आपको दिखा दिया कॉमन क्रेक्शन कैसे बनते हैं वह सब तफसील में आपको बताता हूं तो थोड़ा सा पेपर के उपर वर्क कर लेते हैं ताके आपको समझ आए ठीके जी यह इस तरीके से होता है कि एक filament होता है इस तरीके का ठीक है जी अच्छा इसके बाद फिर एक और filament होता है इस तरीके से अब ये निकल गए आपका common दो को मिलाके निकला गए ठीक है जी एक हो गए आपका high beam एक हो गए आपका low beam सहीजी इस तरीके से बनेगा अच्छा ये जो है high beam की रोशनी देगा अगर ये current यहां से गुजरेगी अच्छा अब अगर current इस तरीके से गुजरेगी तो ये high beam रोशन हो जाएगा या अगर current ऐसे गुजरेगी या ऐसे गुजरेगी किसी भी direction से में इस से current गुजर सकती है तो इसको इन्होंने black दिया हुए, black tar है, high को इन्होंने red दिया हुआ है, अगर इस तरह कर लें, low को जो है इन्होंने green दिया हुआ है, तो अमीद है कि आपको समझ आ गई होगी, अब बात कर लिजा है इसके voltage की, पावर की, तो एक होते हैं इसके voltage, voltage होते हैं वो गाड़ी में अकसरा 12V है, तो अकसर लोग यह current और voltage में confused होते हैं, तो समझे जो भी चीज़ गाड़ी में चलती है, वो 12V से चलती है, यह चीज़ understood है, जो experts हैं वो समझते हैं इसको, जो नए लोग हैं, जो उनको current का idea नहीं होता, वो इस चीज़ से थोड़ी confused होते हैं, अब एक अगली चीज़ जो V into I होता है, V जर्बे I, voltage, यह 12V और जो current लेता है, इसका जो जर्ब होता है, अगर आप इसको multiply कर देंगे, जर्ब दे देंगे, तो आपके पास जो चीज़ आएगी, वो होगी voltage, पावर, तो पावर जो है, simple मैं आपको बताता हूं statement में, कि पावर जो होता है, voltage और current का जो जर्ब होता है, voltage जर्बे current, इसका जो हासल जर्ब होगा, वो पावर कहलाएगा, DC पावर में, अगर AC की तरफ आएगे, तो इसके साथ एक और चीज़, पावर फेक्टर भी जर्ब करनी पड़ेगी, जैसे के जर्बे cos phi, यह cos phi जो है, यह पावर फेक्टर है, जो 0 से 1 तक होता है, ठीक है जी, लेकिन वो हम यहाँ नहीं लेते, उसकी वज़ा क्या है, कि DC में पावर फेक्टर 1 होता है, तो एक को अगर आप वहाँ पे जर्ब दे देंगे या नहीं देंगे, तो एक ही बात होती है, तो इसलिए उसको एग्नोर कर दिया जाता है, और V इंटू आई लिया जाता है, यह DC के लिए है, ठीक है जी, लेकिन AC के लिए समझ लें कि इसके में पावर फेक्टर जरब करना पड़ता है, पावर मालूम करने के लिए, तो वाटिज मसावी है, V इंटू आई, सही है, अब हम यह मैथमेटिकली प्रूव करेंगे, और इसक के लिए क्या है, हमें एक एमपेर मीटर की जरूरत बड़ेगी, जो कि हमारा क्लेंप मीटर है, और इस बलब को मैं रोशन करता हूँ आपके सामने, फिर देखते हैं इसका एसका इसका इसका बनता है, वह मैं आपके सामने करता हूँ, तो अगर आप गलती कर भी लेंगे, तो ज्यादा ज्यादा रोशनी का और इन चीजों का फर्क पड़ जाता है, बागी कुछ नहीं होता, अच्छा ये ग्रीन वाला लो बीम अगर मैं रोशन करना हो तो ये सामने वाला जो है आपको ये रोशन होता हुआ नजार आएगा, ये देखें, ये बलके इन्होंने उल् करन्ट देखने के लिए हमें क्लैममेटर की जरूरत है, जिसको DC 40 A पर सेट करें, इसको एक थार में इस तरह से डालने, मैनस है, प्लस साइन का कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है जी, वो इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, जिस सरफ आपको रेटिंग से मकसद है, अच् यह दो बीम हो गए, अच्छा, अब 4.8 A हमरे पास आगा है, वोल्टेज जो है, वो 12 है, अब अगली कल्कुलेशन करते हैं, अगली कल्कुलेशन क्या है, कि पावर की कल्कुलेशन है, अच्छा, यह बलब जो स्टेंडर है इसका, यह पचास, पचास वाट, साट वाट यह यह बलब लगाना, असी सो तक आप जा सकते हैं, लेकिन वो भी रिकमेंड़ नहीं है, रिकमेंड़ जो है, वो साट, पचास और साट वाट का है, पचपन वाट, साट वाट यह जो है, यह रिकमेंड़ है, अच्छा, इसका आप कल्कुलेट करते हैं, किस तरीके से, तो W इ मैं आपको कल्कुलेटर के जरीए करके दिखाता हूँ, अपना स्मार्ट फोन उठाईए, अब स्मार्ट फोन में जो है, तो कल्कुलेटर निकालिए, ठीक है जी, कल्कुलेटर में 12 लिखिए, 12 जरब करें, 4.8 के साथ, मैं आपको सामने कर रहा हूँ ताक आपको समझ आए इकवल कीजिए, 57.6, ठीक है जी, 57.6, यह हमारे पास आया, यह नहीं, 57, 58 समझ लो, 58 समझ लो, क्योंकि वोल्टेज बढ़ जाते हैं, जब गड़ी स्टार्ट हो जाती है, 58, 60, तो यह कुछ करीब करीब, अब 60 समझ लो, तो यह साथ वाट का बलब हो गया, ठीक है जी, पोल्डर की भी, और इसकी पावर किल्कॉलेशन की भी, करंट मेजरमेंट की भी, आपके इन सब चीज़ों का, की समझ आ गई होगी इस वीडियो में, तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आई, तो तमसब जरूर कीजेगा, और चैनल को लाज़मी सब्सक्राइब देखने के लिए बहुत शुक्रिया